हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और स्वागत है आपका essentials of medical science में। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि आपको किस तरह से पैथोलॉजी को अप्रोच करना है और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको Pharmacology को किस तरह से अप्रोच करना है सेकेंड ईयर के अंदर। तो Pharmacology में सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपको पढ़ना क्या क्या है, ठीक है। तो फार्मा में बहुत सारे ड्रग्स आपको पढ़ने होते हैं, पूरे साल इतने ड्रग्स पढ़ोगे कि फार्मा आप हर दूसरे दिन भूल ही जाओगे, ठीक है। पढ़ोगे अगले दिन आपको ड्रग्स के नाम याद नहीं आएंगे, ऐसा होगा बहुत बार, तो उसके लिए चाहिए रिवीजन, ठीक है। तो Pharmacology की बात करें तो उसमें आपको पढ़ना क्या क्या है। सबसे पहले आपको पढ़ना है जनरल Pharmacology, उसके बाद आता है एक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का चैप्टर, एक आ जाता है सीवीएस, ठीक है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का, एक रीनल Pharmacology का चैप्टर है, उसके अलावा एक ओटोकोइड्स का चैप्टर है, एक सीएनएस का चैप्टर है, एक ब्लड का चैप्टर है, एक एंडोक्राइन का चैप्टर है, एक कैंसर का चैप्टर है और एक मिसकेलेनियस ड्रग्स जिसके अंदर आपको फंग, एंटी फंगल वो सब चीज़ें पढ़ोगे। तो टोटल अगर हम बात करें, और एक एंटी माइक्रोबियल, ठीक है, तो इस तरह से अगर हम बात करें तो टोटल मेन ग्यारह चैप्टर है, ठीक है, जो आपको Pharmacology में पढ़ने हैं। ग्यारह बहुत ज़्यादा नहीं लग रहे होंगे आपको, लेकिन जब पढ़ने लगोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा लगेंगे, क्योंकि Pharmacology में हर एक चैप्टर में इतने सारे ड्रग्स भरे हैं ना कि आप पागल हो जाओगे पढ़ते पढ़ते। तो उसके लिए आपकी बेस्ट अप्रोच क्या होनी चाहिए उसकी हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले आपको पढ़नी है जनरल Pharmacology। तो जनरल में यूँ नहीं कि उठा के पूरा पढ़ने लगे, ठीक है, काम काम की चीज़ पढ़ो अभी, उसके बाद अपने मेन चैप्टर स्टार्ट करो। तो जनरल Pharmacology में सबसे पहली जो काम की चीज़ है वो रू-, वो है routes of the drug administration. सबसे पहले आप डोसेज फॉर्म्स ऑफ ड्रग्स पढ़ो कि कौन कौन सी फॉर्म्स में ड्रग्स अवेलेबल होते हैं, टैबलेट, सिरप, ये सब चीज़ें पढ़ो, कौन कौन सी होती हैं आपको पता होना चाहिए सबसे पहली बात। उसके बाद नेक्स्ट आपको पढ़ना है रूट्स ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, जिसकी वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ ऑलरेडी, कौन कौन से रूट से आप ड्रग दे सकते हो, वो सब चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद पढ़ना है फार्माकोडायनामिक्स एंड फार्माकोकाइनेटिक्स। फार्माकोकाइनेटिक्स में आपको क्या पढ़ना होता है, फार्माकोकाइनेटिक्स होता है कि जब ड्रग हमारी बॉडी में मूव कर रहा है तो बॉडी उसके ऊपर क्या क्या करेगी, बॉडी ड्रग का क्या क्या करेगी, ठीक है। तो क्या क्या करेगी, ड्रग का एब्जॉर्प्शन होगा, ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ड्रग का मेटाबॉलिज्म होगा और मेटाबॉलिज्म के बाद उसका एक्सक्रीशन हो जाएगा। तो ये चार चीज़ें पढ़नी होती है हमें फार्माकोकाइनेटिक्स में, कौन कौन सी, A D M E, absorption, distribution और एम से मेटाबॉलिज्म और ये ई से बन गया एक्सक्रीशन, ठीक है। तो ये चार चीज़ें हमें पढ़नी है फार्माकोकाइनेटिक्स के अंदर। तो रूट्स ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ लिया, फार्माकोकाइनेटिक्स पढ़ लिया पूरा। उसके बाद इसमें ही आपके प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग, ये छोटे छोटे टॉपिक्स आ जाएंगे जो इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो है ड्रग का ये जो सिनर्जिज्म हुआ, एंटागोनिज्म हुआ, वो सब चीज़ें आपको पढ़नी है। एगोनिस्ट क्या होता है, इनवर्स एगोनिस्ट क्या होता है, एंटागोनिस्ट क्या होता है, वो सब चीज़ें जल्दी जल्दी पढ़ना। और उसके बाद आपने स्टार्ट कर देना है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, क्योंकि सबसे जो बेस चैप्टर बनेगा ना आपका Pharmacology में वो है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम।
इसमें लगभग सभी चैप्टर्स के ड्रग्स के नाम आ ही जाएंगे, ठीक है, ऐसा चैप्टर है। क्योंकि इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे, इसमें हम पढ़ेंगे एक तो कोलिनर्जिक नर्वस सिस्टम, एक एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम। कोलिनर्जिक में बहुत सारे ड्रग्स पढ़ेंगे, फिर उसका एंटी कोलिनर्जिक पढ़ेंगे, इसी तरह एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे और एंटी एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे। तो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम बहुत बड़ा चैप्टर है, ठीक है। इसमें आपको अलग अलग तरह के रिसेप्टर्स भी पढ़ने पड़ेंगे, जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर क्या होते हैं, उसके अलावा G Q, G I, G S, अलग अलग तरह के रिसेप्टर्स होते हैं, ये सब आपको पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। तो ए एन एस जो है वो बेस है, ए एन एस बहुत अच्छे से करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ए एन एस की वीडियोज़ मैं जल्दी अपलोड करनी स्टार्ट कर दूंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली ए एन एस में। उसके अलावा बात करें तो ए एन एस के बाद आपको क्या पढ़ना है, सी वी एस। सी वी एस क्योंकि ए एन एस से थोड़ा थोड़ा रिलेटेड है, ठीक है, तो उसके बाद पढ़ना है सी वी एस। सी वी एस के बाद जाना है रीनल पे, क्योंकि रीनल सी वी एस से ही रिलेटेड है, तो इसी तरह रिलेशन बना बना के पढ़ना है। तो सबसे पहले A N S, A N S के बाद सी वी एस, सी वी एस के बाद रीनल, और रीनल के बाद हम पढ़ेंगे ओटाकोइड्स, ठीक है। ओटाकोइड्स के बाद पढ़ेंगे सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जो कि सेकंड सेमेस्टर का मतलब पेपर टू का जो पार्ट है वो पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सी एन एस, सी एन एस का ब्लड फॉर्मेशन वाला चैप्टर है जिसमें एंटी कोएगुलेंट्स, एंटी प्लेटलेट्स, वो सब चीज़ें पढ़नी है। उसके बाद हमें पढ़ना है एंडोक्राइन, एंडोक्राइन में पढ़ना है डायबिटीज़ मेलाइटस पूरा, उसके अलावा ओ सी पीज वगैरह जो भी होती है ना, ये एस्ट्रोजन वाले ड्रग्स, प्रोजेस्ट्रॉन वाले ड्रग्स, थायराइड में कौन कौन से ड्रग्स देते हैं, ये सब चीज़ें पढ़नी है एंडोक्राइन में। उसके बाद एंटी कैंसर ड्रग्स पढ़ेंगे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, और अदर्स में आता है एंटी फंगल ड्रग्स। और उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर बच गया वो है एंटी माइक्रोबियल, जिसमें सारे एंटीबायोटिक्स पढ़ने हैं, ठीक है, अलग अलग तरह के एंटीबायोटिक्स। फिर एंटीवायरल ड्रग्स पढ़ने हैं एच आई वी के लिए और हेपेटाइटिस के लिए। उसके बाद एंटी मलेरियल ड्रग्स पढ़ने हैं। तो एंटी माइक्रोबियल चैप्टर बहुत बड़ा है, टी बी के ड्रग्स भी उसके अंदर आते हैं। तो स्टार्ट करना है कहाँ से, general, then A N S, A N S के बाद सी वी एस, सी वी एस के बाद रीनल, रीनल के बाद जाएंगे ओटाकोइड्स पे। फिर सेकंड पेपर वाले क्या क्या पढ़ने हैं, सी एन एस, सी एन एस के बाद आप एंटी माइक्रोबियल पढ़ोगे, सी एन एस के बाद एंटी माइक्रोबियल, एंटी माइक्रोबियल के बाद एंडोक्राइन, एंडोक्राइन के बाद ब्लड, और ब्लड के बाद कैंसर, और उसके अलावा जितने भी एंटी फंगल ड्रग्स हैं, कीटोकोनाजोल, ये सब चीज़ें उसके बाद में पढ़नी है। तो इस तरह से आपकी अप्रोच चलेगी फार्मा के लिए, ठीक है। अलग अलग जो अपनी नोटबुक बना लेना जिसमें सिर्फ ड्रग्स के नाम लिखने हैं। ए एन एस है, ए एन एस की एक्सप्लेनेशन की नोटबुक अलग से बनाना, और एक ऐसी नोटबुक बनाना पतली सी जिसमें सिर्फ ड्रग्स के नाम लिखोगे। एड्रीनर्जिक में मान लो अल्फा ब्लॉकर है तो अल्फा ब्लॉकर सारे एक जगह नाम लिख लिए, तो आपको याद करने में जब रिवाइज करोगे ना तो वो ईजी रहेगा, क्योंकि बुक से बार बार पढ़ना आसान बात नहीं होगी Pharmacology. तो अपना एक अलग से एक प्लान बना के चलना कि मेन नोटबुक अलग और सिर्फ ड्रग्स के नाम अलग से, और जो ड्रग का नाम याद नहीं हो रहा उसको अपने कहीं पे भी बुक मार्क करके लिख लेना, ठीक है। तो ये है हमारा Pharmacology की अप्रोच जो रहने वाली है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.